Hello students, this video is for the 4th class students of Unique Public School, Rhea. Students, आज़ों करेंगे chapter 2nd की exercise 2.8 का सामनों. 1. In an election, Mr. Kamath got 1,66,720 votes and Mrs. Kapoor got 1,59,884 votes. Who got more votes and how many more? तो सामनों में फस्त में यह बताए गया है कि जो Mr. Kamath है, उन्होंने election में total, उनको election में total जो votes है, वो कितनी मिली है? 1,66,720 और जो Mrs. Kapoor है, उन्हें कितनी मिली है? 1,59,884 वो, who got more votes and how many more? तो यहां पर हमें यह पुछा गया है कि किसे ज़्यादा votes मिली है और कितनी है? तो इसे find करने के लिए सबसे पहले हम लिखेंगे, Mr. Kamath got votes. Mr. Kamath, Mr. Kamath got votes equal to 1,66,720. 720, 720, next, Mrs. Kapoor, Mrs. Kapoor got votes, got votes equal to 1,59,884, 84, तो ones की नीचे ones, tens की नीचे tens, hundred की नीचे hundred को लिखें, hundred की नीचे hundred, thousand की नीचे thousand, ten thousand की नीचे ten thousand, और lag की नीचे lag लिखेंगे, to हमें यह find करना है कि किसको ज्यादा votes मिली है और कितनी मिली है? तो इसके लिए हम क्या find करेंगे क्या करेंगे माइनस करेंगे ठीक है तो यहाँ पर हम माइनस करेंगे यह थेंगे अब हम 0 में से 4 को माइनस नहीं का सकते यहाँ पर बनगे 1 यहाँ पर बनगे 10 10 माइनस 4 6 1 में से 8 को माइनस नहीं का सकते, दस लेंगे carry, यहां पर बनेगे 11, यहां पर बनेगे 6, and 11-8, 3, 6 में 8 को माइनस नहीं का सकते, दस लेंगे carry, यहां पर बनेगे 5, यहां पर बनेगे 6, 16, 16-8, 8, तो फिस से हम carry लेंगे, यहां पर बनेगे 15, यहां पर बनेगे 5, 15-9, 15-9 6 and 5-5 0 1-1 0 तो यहां पर आया हमरा 6836 तो यहां पर हम लिखेंगे Mr. Kamant Mr. Kamant got more votes equal to 6836 तो last में हम लिखेंगे therefore Mr. Kamant Mr. Kamant got 6836 more votes तो students exercise 2.8K जितने भी next sum है वो सभी हम ऐसे solve करेंगे Thank you तो तो the तो खबाएबे पाँ सभी हम करेंगे तो तो यहां अग Mean झाल झाल झाल